गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम पढ़ेंगे मैथ्स का चैप्टर वन का वर्ड प्रॉब्लम ठीक है? ये आपका लास्ट एक्सरसाइज होगा, इसके बाद होगा आपका मेंटल एबिलिटी जो आपका होमवर्क होगा टोटल ठीक है? तो मैं इसको आपको एक्सप्लेन करके बताऊँगी विथ कॉपी में समझाऊँगी भी, ठीक है? तो आप लोग सबसे पहले ध्यान देके इसको सुनेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। सबसे फ़र्स्ट है हमारा एग्ज़ाम्पल एग्ज़ाम्पल क्या है? In a godown there are forty five thousand one hundred twenty sacks of wheat twenty one thousand two hundred fifteen sacks of rice and fifty six thousand one sixty sacks of pulse. How many sacks are there of the godown all together? इसमें बता रहे गोडाउन में ये जो सेक्स होता है उसका मीनिंग होता है बोरियाँ, ठीक है? इसमें बता रहा है कि जो आप गोडाउन है उसके अंदर वीट वीट मतलब गेहूँ की कितनी बोरियाँ हैं? Total forty five thousand one hundred twenty rice की कितनी बोरियाँ हैं? Twenty one thousand two hundred fifteen and pulse pulse मतलब दाल की कितना बोरियाँ हैं? Fifty six thousand one sixty ठीक है? अब हमको बता रहा है, पूछ रहा है क्वेश्चन में कि टोटल गोडाउन में कितनी बोरियाँ रखी हैं? तो हमको इसको सॉल्व करना है। टोटल बताना है, पूछने बोल रहा है। ऑल टुगेदर मतलब पूरी टोटल कितनी बोरियाँ वो पूछ रहा है। इसका मतलब क्या होगा? ये प्लस होगा। तो हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे? सबसे पहले लिखेंगे नंबर ऑफ़ वीट सेक्स कितनी है? वीट की कितनी बोरियाँ हैं? Forty five thousand one hundred twenty numbers of rice sacks का कितना है? Twenty one thousand two hundred fifteen third है नंबर्स ऑफ़ पल्स सेक्स कितनी बोरियाँ है? Fifty six thousand one sixty तो इसमें टोटल पूछ रहा है ऑल टुगेदर पूछ रहा है, इसलिए ये प्लस होगा। जब हम प्लस करेंगे तो हमारा अमाउंट आएगा। तो अमाउंट नहीं सॉरी हमारा टोटल सेक्स कितनी बोरी आएँगी? One lakh twenty two thousand four hundred ninety five sacks आएँगे मतलब हमारी इतनी बोरी आएँगी। तो हम इसको मेंशन कैसे करेंगे? आंसर में total number of sacks equal one lakh twenty two thousand four hundred ninety five sacks ठीक है? अब हमारा स्टार्ट करते हैं सॉल्व द फॉलोइंग सम जिसका फ़र्स्ट है, मैं आपको कॉपी में सॉल्व करके बताई हूँ, पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। The cost of the Handium is rupees four thousand five hundred twenty one mobile is rupees forty two thousand two hundred thirty seven and the laptop is rupees twelve thousand four hundred twenty two how much do they cost all together इसमें आपको क्या बता रहा है? इसमें बता रहा है कि टोटल प्राइस क्या है? मतलब इसमें कॉस्ट बता रहा है। इसमें हैंडियम की कॉस्ट कितनी बता रहा है? Four thousand five hundred twenty one mobile का कॉस्ट कितना बता रहा है? Forty two thousand two hundred thirty seven laptop का मतलब कॉस्ट कितना बता रहा है? Rupees twelve thousand four hundred twenty two तो ये पूछ रहा है, ये जितने कॉस्ट दिए हुए हैं तो पूरा ऑल टुगेदर मतलब टोटल कॉस्ट कितना है, ये आपको इस क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो अब इस सम को हम सॉल्व करेंगे तो हम कैसे लिखेंगे? Cost of हैंडकम कितना है? Rupees four thousand five hundred twenty one. फिर क्या लिखेंगे? Cost of mobile rupees forty two thousand two hundred thirty seven. फिर लिखेंगे cost of laptop twelve thousand four hundred twenty two. इसमें आपको एक चीज ध्यान देना, जिस भी क्वेश्चन में रुपीस लिखा होगा आपको उसमें पूरे में रुपीस लिखना है, बट अगर आप एग्जाम में नहीं लिखते हो तो आपको रुपीस का भी मार्क्स कटता है, ठीक है। और ये सब आपके क्वेश्चन में दिया, अब मैं उसको मेंशन की हूँ, ठीक है। अब आपको पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है? How much do the cost of all together, मतलब टोटल जितने कॉस्ट दिए गए हैं वो कितने हैं, तो हम कैसे लिखेंगे? Total cost all together equal rupees four thousand five hundred twenty one, rupees forty two thousand two hundred thirty seven plus twelve thousand four hundred twenty two. तो हम उसको क्या साइड में ही रफ कर देंगे। ये तीनों मैं अमाउंट को लिख दी हूँ, ठीक है। अब हम इसे टोटल करेंगे तो seven two nine nine one ten, ten का जीरो और वन क्या हो गया आपका कैरी कर दिए, तो three one four four two कितना होता है सिक्स और टू एट, एट यहाँ आ गया। फिर आपका आता है फोर टू कितना हो गया सिक्स और फाइव इलेवन, इलेवन का वन कैरी कर दिया one, one two three two five four nine, फिर आएगा फोर वन फाइव। अब इसको फिंगर के थ्रू कर सकते हैं या आपको जैसा आता है वैसे कर सकते हैं। तो आपका अमाउंट कितना है, टोटल रुपीस कितना है, fifty nine thousand one hundred eighty. तो हम इसको आंसर कैसे लिखेंगे, total cost all together equal rupees fifty nine thousand one hundred eighty. ठीक है, आपका एक ए सम सॉल्व हो गया। अब आपका सेकंड आता है the price of Mahindra Bolero is rupees, sorry इससे पहले मैं आपको एक चीज बता देती हूँ। ये जो सेकंड सम है आपका, Mrs Ranjita both of mobile phone worth fifteen thousand one sixty, bangles worth of seventeen thousand four hundred fifty seven and laptop worth twenty five thousand four hundred fifty two. How much money did she the spend all together. ये आपके सेम ए क्वेश्चन के जैसा है। आपका ये होमवर्क है, आप इसको सॉल्व करोगे, ठीक है। अगर नहीं बनेगा तो फिर मैं बताऊंगी। अब आपका आता है सी। सी क्या है, the price of Mahindra Bolero is rupees five lakh seventeen thousand four hundred twenty five and price of TVS Jupiter is rupees fifty seven thousand one ninety. Mister Anurag want to buy both vehicles, how much money should he pay. इसमें आपको बता रहा है प्राइस बता रहा है। सबसे पहले किसका प्राइस बताया, इसमें सबसे पहले बताया महिंद्रा बोलेरो का प्राइस कितना है बता रहा है five lakh seventeen thousand four hundred twenty five. उसके बाद प्राइस किसका बताया, टीवीएस जुपिटर, उसका प्राइस क्या है rupees fifty seven thousand one hundred nineteen. ठीक है, ये दोनों का आपको प्राइस बता दिया, बट इसमें ये बताता है कि मिस्टर जो अनुराग है उनको ना ये दोनों मतलब जो व्हीकल्स है ना, दोनों गाड़ियाँ खरीदनी है तो उसको कितना पे करना पड़ेगा, ये क्वेश्चन में आपको पूछ रहा है। तो हम इसको कैसे करेंगे, इसमें तो पूछ रहे हैं टोटल कितना पे करना पड़ेगा। जब जब टोटल की बारी आ जाती है तब ये क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, ठीक है। तो हम इसको लिखने का सॉल्व कैसे करेंगे, कॉस्ट ऑफ महिंद्रा बोलेरो कितना है, rupees five lakh seventeen thousand four hundred twenty five. फिर क्या है, cost of TVS Jupiter rupees fifty seven thousand one hundred ninety. अब हमको जानना है टोटल मनी शुड ही पे, उनको कितना, मिस्टर अनुराग को कितना पे करना है, तो उसके लिए हम लोग ये दोनों अमाउंट को टोटल करेंगे तो हमारा आंसर आएगा, हमारा आंसर आएगा five lakh seventy four thousand six hundred fifteen. तो ये हमारा आंसर क्या होगा, rupees five lakh seventy four thousand six hundred fifteen money should he pay, ठीक है। तो आपका ये सी भी सॉल्व होता है। अब आता है आपका डी, क्या है, Mrs Mrs Sarita saved rupees one thousand five hundred ninety two in the month of May, rupees six thousand four hundred forty seven in the month of June and rupees twelve thousand five hundred fifty seven in the month of July. How much money did she the save in the three month all together. इसमें बता रहा है जो मिसेस सरिता है उस उन्होंने मई में कितना सेव्ड किया है, मनी कितना सेव्ड किया है, one thousand five hundred ninety two, जून में कितना सेव किया है six thousand four hundred forty seven और जुलाई में उन्होंने कितना सेव किया है twelve thousand five hundred fifty seven. तो इसमें पूछ रहा है कि उन्होंने टोटल जो मनी है थ्री मंथ में कितनी सेव की है। जब टोटल पूछ रहा है, सेव करने का पूछ रहा है, तो इसमें क्या होगा, ये प्लस होगा। अब इसको हम सॉल्व करते हैं तो क्या लिखेंगे, money saved by Mrs Sarita in the month of May कितना है, इधर जगह नहीं था इसलिए मैं नीचे लिख दिया rupees one thousand five hundred ninety two. फिर money saved of the Mrs Sarita in the month of June rupees six thousand four hundred forty seven. फिर है money saved by Mrs Sarita in the month of June twelve rupees twelve thousand five hundred fifty seven. तो ये जो आपके क्वेश्चन में दिया था हमने उसी को सबसे पहले मेंशन किया। अब हमको क्या पूछा, how much money did she save three month और ऑल टुगेदर। तो हम इसे कैसे लिखेंगे, total saved money by Mrs Sarita in the three month, उन्होंने तीन महीने में कितने सेव किए, तो हम ये तीनों अमाउंट को टोटल करेंगे। देखिए इसमें स्टार्टिंग में छोटा अमाउंट दे दिया, बट कभी भी प्लस करते हैं तो बड़े अमाउंट से करते हैं ना, ठीक है। तो आपको twelve thousand five hundred fifty seven, फिर six thousand four hundred fifty forty seven, one thousand five hundred ninety two. तो इसको सब जब हमने सॉल्व किया है तब हमारा आंसर आया twenty thousand five hundred ninety six. ठीक है, हम लिख दिए हैं। और जब इसका आंसर लिखेंगे तो total saved money by Mrs Sarita in the three month equal twenty thousand, sorry यहाँ पे मैंने रुपीस लिखना भूल गई, यही मेरी गलती है, आप मत कीजिएगा। ठीक है, rupees twenty thousand five hundred ninety six. तो आपका डी भी सॉल्व हो गया। अब आपका आता है ई। ई क्या लिखा, in a library there were seventeen thousand four hundred fifty five books, फिर है eleven thousand one hundred nine copies of the old newspaper, फिर है one, ten thousand six hundred fifty five copies of the magazine and about one seventy six comics for kids. How many items were present in the library. इसमें क्वेश्चन में बताया कि लाइब्रेरी में टोटल बुक्स कितने हैं, seventeen thousand four hundred fifty five और eleven thousand one hundred nine क्या कॉपीज ऑफ ओल्ड न्यूज़पेपर, जो पुराने कॉपीज हैं वो हैं। ठीक है, और उसके बाद क्या ten thousand six hundred fifty five क्या कॉपी ऑफ मैगजीन है। ठीक है, और one seventy six comics for kids के लिए है। ठीक है, अब इसमें हमको पूछ रहा है कि जो प्रेजेंट में लाइब्रेरी में जितने भी आइटम है वो टोटल कितने हैं, तो ये भी क्या प्लस होगा, बट इनको लिखने का प्रोसेस क्या होगा, numbers of books seventeen thousand four hundred fifty five, फिर है numbers of copies of the old newspaper eleven thousand one hundred nine, numbers of the copies of the magazine ten thousand six hundred fifty five, फिर है numbers of the comics for kids तो वन सेवेंटी सिक्स। तो ये जो फोर्थ अमाउंट है ये चारों को हम टोटल करेंगे। ठीक है, तो जब हम इसको सम को सॉल्व करेंगे तो कैसे लिखेंगे, total item present in the library, क्योंकि हमको क्वेश्चन में वही पूछा है, तो equal seventeen thousand four hundred fifty five, eleven thousand one hundred nine plus ten thousand six hundred fifty five plus one hundred seventy six. ठीक है, इसको रफ में सॉल्व करेंगे, पीछे नहीं करेंगे, यहीं पे आपको मेंशन करना है। ठीक है, तो हमारा आंसर आएगा thirty nine thousand three hundred ninety five. तो हमारा आंसर क्या होगा, thirty nine thousand three hundred ninety five items present in the library. ये सब क्या आइटम्स है ना, तो ये लाइब्रेरी में प्रेजेंट है, हमको बता दिया। अब आता है आपका एफ। एफ क्या है, An LED bulb manufacturing company manufacture eleven thousand six hundred sixty two, फिर है twelve thousand two hundred seventy two and forty five thousand two hundred twenty two bulbs in the 2016 फिर 2017 and 2018 find the total numbers of bulbs made in the three years. इसमें बता रहा है जो एलईडी बल्ब है उनका मैन्युफैक्चरिंग, मतलब उनका जो मैन्युफैक्चरिंग 2006 में कितना किया गया था 11,662 और 2007 में 12,272 और 2018 में किया गया था 45,222। तो इसमें हमको अब पूछ रहा है कि टोटल थ्री इयर्स में कितने बल्ब को मैन्युफैक्चर किया गया था। तो इस सम को कैसे सॉल्व करेंगे? फर्स्ट ऑफ ऑल लिखेंगे number of bulb manufacturing in 2016 11,662। फिर लिखेंगे number of bulb manufacturing in 2017 12,272। फिर लिखेंगे numbers of bulb manufacturing in 2018 जो कितना होएगा 45,200, क्योंकि ये तीनों चीज आपको क्वेश्चन में मेंशन कर दिया। अब उसके बाद पूछ रहा है find the total numbers of bulb made in the three years. Three years में कितने बल्ब उन्होंने मैन्युफैक्चर किया था, तो उसको कैसे लिखेंगे total numbers of bulb made in the three years. तो ये जो थ्री तीनों दिए हुए हैं बल्ब के नंबर्स कितना है, ये तीनों को हम प्लस करेंगे, ठीक है। मैंने इसको साइड में मेंशन कर दिया। जब इसको प्लस किए तो कितना आंसर आया है 69,156। तो इस अमाउंट को कैसे लिखेंगे, मतलब इसको कैसे लिखेंगे इस बल्ब को, आंसर क्या है 69,156 bulbs made in the three years, मतलब तीन साल में इतने बल्ब उन्होंने बनाए। अब आपका क्वेश्चन आता है जी, क्या है Mister and Mrs Bhargav went to a holiday trip, they spend rupees 1246 on the train fare, rupees 2524 on the fooding, rupees 17,886 on the stay and 4,247 on the shopping. How much did they spend on the holiday trip all together? इसमें बता रहा है मिस्टर एंड मिसेस भार्गव घूमने के लिए गए थे ट्रिप में, तो उन्होंने ट्रेन फार में 1246 मतलब अमाउंट को पे किया, मतलब स्पेंड किया, खर्चा किया। फिर फूडलिंग में उन्होंने 2524 को की, मतलब 24 स्पेंड किया। फिर है आपका 17,886 stay and 4,247 on shopping, ये दोनों चीज में किया। तो आपको पूछ रहा है कि टोटल हॉलीडे में उन्होंने कितना मतलब खर्चा किया है, ठीक है। तो ये आपके होमवर्क है, बी और जी आपके होमवर्क है, आप इसे कंप्लीट करके मेरे को व्हाट्सएप में भेजेंगे, ठीक है। आप ध्यान से समझना, उसके बाद ही इसको नोट करना। Okay, thank you.